कानपुर के कृषि विश्वविद्यालय ने किसानों की फसलों को बर्बाद होने से बचाने के लिए एक ऐसा जाल तैयार किया है जो उनकी फसलों को केमिकल के प्रभाव से भी बचाएगी। इसके साथ ही जो कीट किसानों की फसलों को बर्बाद कर देते थे उनसे भी बचाएगी। मेरे पीछे ये आप तस्वीर देख सकते हैं कि किस तरीके से ये जो ट्रैप है ये कानपुर कृषि विश्वविद्यालय की ओर से रखा गया है, यहाँ पर फसलों के लिए लगाया गया है और इसके माध्यम से ही वो जो कीट फसलों पर उड़कर आते हैं और किसानों की लाखों की फसलों को बर्बाद कर देते हैं, उन फसलों को बचाने के लिए तैयार किया गया है। यह अनोखा सा एक जाल है जिसमें कीट आते हैं और फंस जाते हैं। दरअसल इसमें एक विशेष तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। जो मादा कीट होती हैं, मादा कीट के सेक्स हार्मोन्स को इसमें बतौर चारे के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी महक को सूंघते हुए जो नर कीट हैं वो इस ट्रैप में आते हैं और मादा नर के होने के भ्रम में इसमें फंस जाते हैं और उसके बाद वो इससे बाहर नहीं निकल पाते हैं, जिसके चलते जो फसल है वो सुरक्षित हो, हो जाती है और जो कीट हैं वो इस पूरे ट्रैप में फंसते हुए नजर आते हैं। हमारे साथ कानपुर विश्वविद्यालय कानपुर कृषि विश्वविद्यालय के कुछ प्रोफेसर्स भी हैं, हम उनसे भी बात कर लेंगे कि आखिर ये जो ट्रैप है वो किस तरीके से काम करता है, इसकी क्या खासियत है और किसानों को किस तरीके से लाभ दे सकता है। सर, क्या नाम है आपका?
मैं doctor Umendra Sharma, department of entomology. देखिए
उमेंद्र जी, ये बताइए कि ये जो ट्रैप है जो तैयार है, इस ट्रैप से किस तरीके से किसानों को राहत मिल सकती है?
जी देखिए आज के समय में जितनी जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तो खाने के लिए क्राइसिस हो रही है। तो इसके लिए क्या लोग क्या कर रहे हैं, किसान भाई हमारे इनजुडिशियस मतलब अधिक से अधिक मात्रा में अन्न उगाने के लिए हम केमिकल का यूज़ कर रहे हैं। लेकिन इस लेकिन जब फसलें लग रही हैं तो फसलों के साथ साथ उसमें कीड़े भी आएंगे, तो इन कीड़ों को बचाने के लिए किसान भाई हमारे उसमें रासायनिक उर्वरक, रासायनिक केमिकल का यूज़ कर रहे हैं और कीट से कीट कीटनाशी का यूज़ कर रहे हैं। उससे बचने के लिए, और कीटनाशी का जब ज़्यादा यूज़ हो जाएगा तो बहुत सारी बीमारियां भी आज के समय पे देखी जा रही हैं। तो उनसे बचने के लिए ये एक प्रबंध तैयार किया गया है, जिसमें क्या है कि एक मादा का मादा का सेक्स हार्मोन यूज़ करके जो मेल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और इस अट्रैक्ट करने के बाद नीचे इस पॉलीथीन में वो जो मेल है, ये जो नर है, उस वो भ्रमित होके मादा के सेक्स हार्मोन से भ्रमित होके वहाँ से लगेगा हाँ वहाँ मादा है, वो वहाँ पे मेटिंग करने के लिए आएगा, और ये सो इस भ्रम में आके इस पॉलीथीन में नीचे गिर जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे कुछ देर फंसने के बाद ये इसकी मृत्यु हो जाती है।
अच्छा, देखिए ये एक अनोखे तरीके का ये ट्रैप है जो तैयार किया गया है, इससे किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। एक प्रोफेसर और भी हम उनसे बात कर लेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
जी, मैं doctor Ankit Upadhyay, department of entomology, Chandrashekhar Azad Krishi Vishwavidyalaya.
Sir, ये बताइए कि ये जो ट्रैप है इससे बचने के लिए किसान मतलब इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कीट उड़कर आते हैं फसल बर्बाद कर देते हैं। पहले किसान अक्सर अपनी फसलों में कीट के लिए रासायनिक पदार्थों का छिड़काव करते थे, उससे फसलें भी खराब होती थी, फसलों में भी थोड़ी सी रसायन की मात्रा पहुंच जाती थी। तो अब क्या लग रहा है इस ट्रैप से किसानों को कितना फ़ायदा मिलेगा?
अगर देखा जाए तो किसान भाई को मैं ये बोलूँगा कि इसको यूज करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। यहाँ तक कि मुझे बहुत सारे किसान फीडबैक भी दिए, आकर के बताए भी कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है इसका। और जब यूज किए हैं इसे तो इसमें बहुत सारे जैसे कि नर हैं, जब उन्होंने देखा कि नर, उनको ये बिलीव नहीं हो रहा था, उनको विश्वास नहीं हो रहा इतने नर इसमें इकट्ठा हो सकते हैं। उसको ले जाने के बाद जब मैंने किसान को बताया कि इसमें आप ल्यूर कैसे लगाएंगे, कैसे इसको यूज़ करेंगे, किस तरीके से यूज़ करेंगे, कौन सा नर इसमें आके फंसेगा, आपको इसमें ये भी ध्यान रखना है कि कौन सी फसल लगा रहे हैं और उससे रिलेटेड ही ल्यूर लगाना है।
अच्छा, जैसे सीज़न की बात करें, हर सीज़न में हर फसल के लिए अलग अलग कीट उस पर फसल पर आकर उसे नुकसान पहुंचाते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
तो किसान क्या मौसम के हिसाब से इसमें कोई लगाएगा, चारा लगाएगा इस जाल में, या फिर किसी की एक ही तकनीक के साथ सारे कीटों को मारा जा सकता है?
नहीं, ऐसा तो नहीं कह सकते हैं कि तकनीक से मारा जाएगा। इसमें देखा जाए तो सीज़न के हिसाब से भी नहीं बोलेंगे, बोलेंगे तो फसल के हिसाब से।
जी।
फसल किस सीज़न में कौन सी हो रही है। अगर हम फसल को देखते हैं, जैसे कि धान की फसल हुई उसमें लगाते हैं, या फिर जैसे कि कोई भी फसल एक्स वाई जेड ले लेंगे हम सीज़न के हिसाब से, तो जो भी फसल रहेगी उस समय उसको ये देखना है कि उसमें कौन सा इंसेक्ट आ रहा है, उसी हिसाब से उसको ल्यूर लाना पड़ेगा यहाँ पे।
अच्छा, ल्यूल की अगर हम बात करें तो ये किसानों को कैसे अवेलेबल हो सकता है, क्योंकि मादा का सेक्स हार्मोन्स बतौर चारा यूज़ करना मतलब किसानों के लिए तो कठिन है, क्योंकि किसान उसे कहाँ से पाएंगे।
जी
आप आप विश्वविद्यालय में आप रिसर्च करते हैं, तमाम चीज़ें आपको अवेलेबल है, तो उसके लिए क्या सुविधाएं हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जिन किसान भाइयों को असुविधा लगती है कि मुझे नहीं मिल पाएगा या फिर डर रहता है अगर ख़रीदेंगे कुछ मुझे दिक्कत ना हो, क्योंकि ऐसा समझ नहीं पाते हैं, भ्रमित भी रहते हैं बहुत, तो इसलिए आप रजिस्टर्ड दुकान पे किसी भी, भी जाएंगे दुकान पे आप आसानी से मिल सकता है। या फिर जो किसान थोड़ा टेक्निक जानते हैं अच्छे से तो अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, इन तरीके से, मैं किसी उसका नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आप किसी ऑनलाइन वे से मंगा सकते हैं या फिर किसी इंडस्ट्री से मंगा सकते हैं जिससे आपको सुविधाजनक लगे आप मंगा सकते हैं। या फिर आप जैसे किसी यूनिवर्सिटी जाइए या फिर कहीं के वी के आपके यहाँ बहुत खुले होते हैं, के वी के पास साइंटिस्ट होंगे, आप साइंटिस्ट के पास जाइए, उनसे बोलिए, वो आपको अवेलेबल करा देंगे।
अच्छा, कीटों की अगर हम बात करें, नर कीट हो या मादा कीट हो, किस किस मौसम में किस किस फसल के दौरान कौन से कीट फसलों को खराब कर सकते हैं?
अगर देखा जाए तो ऐसे तो बहुत हैं, जैसे कि अब खरीफ चल रहा है, खरीफ में तो जैसे कि अभी अब जैसे लगाने वाले अभी ये खीरा ककड़ी ये सब चल रहे थे, इसमें भी लगा सकते हैं। अब इसके बाद आ रहा है हम लोग का रबी सीज़न। रबी में जैसे कि ये सरसों हो गया, सरसों के बाद ये हम लोग का आता है ये चना हो गया, चने के बाद ये मटर हो गया, इन सब के लिए भी यूज़ कर सकते हैं।
तो कितना कारगर फिलहाल इसे मान रहे हैं, क्योंकि किसानों के लिए कितना लाभदायक होगा?
नहीं, ऐसा तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि देखिए ये डिपेंड करता है वेदर पे, टेम्परेचर हो गया, वेदर हो गया, इस तरीके से कि उस समय कितने कीट आए। बहुत ज़्यादा इन्फेस्टेशन नहीं है तो फिर किसान को लगता है कि लाभ नहीं हुआ। इस तरीके से ये भी देखना पड़ता है कि
जैसे जैसे एक टिड्डी नाम का एक कीट होता है जो अक्सर बड़ी संख्या में फसलों को खराब करता है, तो उसको उसको भी क्या इस पे असर हो सकता है उसका?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, आपको बताएंगे अभी।
जी सर।
देखिए, टिड्डी के लिए तो ये इतना कारगर नहीं है क्योंकि इनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, तो टिड्डी के लिए तो नहीं है। लेकिन जैसे आपका अभी अभी रहते जैसे आपका बैंगन लगाते हैं, बैंगन में है और चना में है, ये सुंडी आपने सुना होगा, सुंडी है या आपने देखा होगा वो जिसे कहते हैं मॉथ जिसे कहते हैं, जिसे रात में उड़ते हैं पतंगे, उस उनका प्रयोग उनको हम रोक सकते हैं।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
अ, कपास में लगने वाले जो कीट होते हैं उनका उसमें यूँ कर सकते बैंगन हो गया।
अच्छा, किसान किसानों को इसके लिए किस तरीके से आप लोग जागरूक कर सकते हैं?
देखिए, किसानों के लिए तो ये है कि ये जैसे हमारी गोष्ठियाँ होती हैं किसान किसान के, के कृषि विज्ञान केंद्र पे होती है, यूनिवर्सिटी पे विश्वविद्यालय आके वो खुद ले सकते हैं। और आजकल तो बहुत अच्छा माध्यम है जो हमारा इंटरनेट मीडिया है, उसके माध्यम से बहुत बहुत से मिल जाते हैं, बहुत सारी साइटें हैं जहाँ पे देख सकते हैं। हाँ, अगर कुछ आज लेकिन किसान है, किसान वर्ग थोड़ा इसके बारे में अवेयर नहीं रहता, जानकारी नहीं रहती है, तो वो समझ उसके लिए सबसे बढ़िया है कि वो अपने क्षेत्र में ब्लॉक पे चला जाए या कृषि विज्ञान केंद्र है वहाँ पे जाके इसकी पूर्ण जानकारी ले सकता है। वहाँ पे उपस्थित जो भी वैज्ञानिक है, जो फसल सुरक्षा वैज्ञानिक है, वो पूरी पूर्ण जानकारी दे सकते हैं। और नहीं तो अन्यथा आके यहाँ पे जो मेले लगते हैं उस पर संपर्क कर ले, यहाँ पे उसकी पूरी जानकारी और किस तरह से इसका यूज़ सब मिल जाएगा।
तो फिलहाल तस्वीरें साफ तौर से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस ट्रैप को तैयार किया गया है जो किसानों के लिए, देश के किसानों के लिए फ़ायदेमंद है। और इस ट्रैप के माध्यम से उनकी फसलों को कीटों से बचाया जा सकता है, वो भी बिना किसी रासायनिक पदार्थ के लगाए हुए। अक्सर लोग अपनी फसलों में रसायन का प्रयोग करते थे क्योंकि उन रसायन के छिड़काव से कीट मरते थे, लेकिन फसलें भी कहीं ना कहीं उस रसायन से प्रभावित होती थी। लेकिन अब फसलों को रसायन से मुक्त कर दिया गया है और एक मादा कीट के सेक्स हार्मोन से ये जाल तैयार किया गया है, जिसमें महक को सूंघते हुए नर जो कीट हैं वो इस जाल में आएंगे और फंस जाएंगे और किसानों को इसका फायदा मिलेगा।
ABPGANGA, खबर आपकी, जुबान आपकी।